हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा halwai style रसगुल्ले घर पर कैसे बनाएं। एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको ये रेसिपी बताने वाला हूं। और सबसे पहले आप रसगुल्ले देखिए, इतने छोटे-छोटे रसगुल्ले हैं और इसके अंदर कितना ज़्यादा रस भरा हुआ है। और अंदर से भी देखिए एकदम जालीदार सॉफ्ट और Spongy rasgulla हमारे बनके तैयार हुए हैं। अगर आप बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर दूध चाहिए होगा, तो यहाँ पर मैं भैंस के दूध का यूज़ कर रहा हूँ, आप गाय के दूध का यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। तीन लीटर यहाँ पे मैंने दूध लिया है। गैस की फ्लेम हाई करेंगे और सबसे पहले आपने दूध को ना बॉईल करना है। यहाँ पे बीच-बीच में आप पलटा चलाते रहिए ताकि दूध कढ़ाई के नीचे ना लगे। और ये देखिए दूध में यहाँ पे बॉयल आ चुका है। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम जल्दी से बंद कर देनी है और दूध को आपने ना थोड़ा सा ठंडा होने देना है। इसको आपने गर्म गर्म नहीं फाड़ना है। हम लोग क्या करते हैं ना, गर्म गर्म दूध में विनेगर या नींबू का रस डाल देते हैं, उससे छेना हार्ड हो जाता है और हमारे रसगुल्ले सॉफ्ट और स्पंजी नहीं बनते हैं। तो इसको आप थोड़ा ठंडा होने दीजिए। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच देखिए टाटरी ली है, टाटरी से हम दूध को फाड़ेंगे। यहाँ पे थोड़ी सी टाटरी और ऐड कर लेते हैं ताकि दूध जो जल्दी फट जाए। और इसके बाद आपने इसमें गर्म पानी ऐड करना है और गर्म पानी के साथ आपने टाटरी को ना मिक्स कर लेना है। टाटरी से क्या होता है, दूध अच्छे से फटता है और अच्छा दाना आता है उससे। अगर आपके पास टाटरी ना हो, आप नींबू का रस या फिर विनेगर का यूज़ कर सकते हैं दूध को फाड़ने के लिए। और इसका दूध चेक कर लेते हैं, दूध हमारा थोड़ा ठंडा हुआ नहीं हुआ है। देखिए इतना ठंडा होना चाहिए कि आपके हाथ में हल्का सा गर्म लगना चाहिए। और इसके बाद आपने इसमें थोड़ी थोड़ी करके टाटरी ऐड करते जाना है। और जो पानी है टाटरी वाला वो थोड़ा सा गर्म करके रखा है मैंने, गर्म पानी का यूज़ करेंगे यहाँ पे। और अच्छे से इसको थोड़ा थोड़ा हिलाते रहिए दूध को। ये देखिए अभी दूध में हमारे दाना नहीं आया है, तो जो बची हुई टाटरी रखी है वो भी आपने इसमें ऐड कर देनी है। तो इतनी टाटरी का यूज़ आपको करना पड़ेगा। और अगर आपने विनेगर या नींबू का रस डालना है, कम से कम तीन से चार चम्मच आपको चाहिए दूध को फाड़ने के लिए। देखिए इस तरह से बारीक दाना आना चाहिए, इसमें ज़्यादा मोटा दाना नहीं आना चाहिए। और इसके बाद आप इसको थोड़ा और ठंडा कर लीजिए। तो दो से तीन क्यूब मैंने इसमें बर्फ़ के ऐड किए हैं ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। और यहाँ पे मैंने एक मफलिंग क्लोथ लिया है, आप चाहें सूती कपड़े का यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद जो हमने दूध फाड़ के रखा है इसको हम पलटी कर देते हैं कपड़े के अंदर। और इस कपड़े के चारों कोनों को इस तरह से पकड़िए और आप इस पनीर को ना छेने को इकट्ठा कर लीजिए बाउल के अंदर। और जो छेने के अंदर पानी रहेगा उसको आपने अच्छी तरह से निचोड़ना है, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। और ये जो पानी है इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं, कड़ी में यूज़ कर लीजिए या फिर नेक्स्ट टाइम कभी आप पनीर बनाते हैं, छेना बनाते हैं तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं। और के देखिए इस तरह से आपने छेने को ना एक बाउल के ऊपर रखना है, उल्टा करके बाउल रखिए और इसमें से जितना भी पानी है ना उसको दबा दबा के निचोड़ लीजिए। जितना अच्छे से आप इसका पानी निकालेंगे उतनी ही कम आपको इसमें बाइंडिंग डालनी पड़ेगी। तो ये देखिए अच्छे से मैंने पानी निकाल दिया छेने का।
और इस छेने को आपने एक बाउल में डाल देना है या फिर आप इसको एक टेबल के ऊपर रख दीजिए। और इसके बाद आपने क्या करना है, छेने को आपने थोड़ा सा ना मैश कर लेना है ताकि इसका जो दाना है ना थोड़ा पतला हो जाए, ज़्यादा मोटा दाना रहना चाहिए। और ये देखिए हल्के हल्के हाथों से इसको दो से तीन मिनट तक मसल लीजिए और इस तरह से मसल के आप इसको छोड़ दीजिए ताकि इसमें जो मॉइस्चर है थोड़ा और कम हो जाए। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो के जी चीनी ली है। मैं थोड़ी सी यहाँ पे ज़्यादा चाशनी बना रहा हूँ तो चीनी का यूज़ मैंने थोड़ा ज़्यादा किया है। आप दो किलो की जगह एक किलो चीनी से भी चाशनी बना सकते हैं। और जितनी आपने चीनी लेनी है उसका आधा आपने इसमें पानी ऐड करना है और गैस की फ्लेम चालू कर देंगे और तब तक आपने इसमें पलटा चलाते रहना है जब तक चीनी अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। नहीं तो कई बार क्या होता है, चीनी जो कढ़ाई के नीचे चिपक जाती है। तो ये देखिए इस तरह से आप चीनी को पहले मेल्ट कर दीजिए और उसके बाद आपने पलटा चलाना यहाँ पे बंद कर देना है जैसे बॉयल आ जाएगा। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम लो कर देनी है और चाशनी को आपने दस से बारह मिनट तक यहाँ पे पकने देना है। और इसके साइडों में थोड़ा सा झाग निकल गया था ना, उस झाग को आपने निकाल देना है। और ये जो हम रसगुल्ले बनाते हैं इसके लिए वाइट चाशनी बनानी पड़ती है। तो इसके बाद आपने ना चाशनी में थोड़ा सा दूध ऐड करना है और दूध डालने के बाद आपने चाशनी को लो फ्लेम में पकने देना है। थोड़ी देर आप चाशनी को पकाएंगे, साइडों में देखिए कितना सारा झाग निकलेगा। तो इस सारे झाग को आपने ना निकाल देना है, बड़े आराम से निकालना है, ये चाशनी के साथ मिक्स नहीं होना चाहिए। तो जो रसगुल्ले बनाते हैं उसके लिए अच्छी चाशनी ज़रूरी है, तभी आपके रसगुल्ले अच्छे वाइट कलर के निकलते हैं। और ये देखिए इस तरह से झाग को निकाल लीजिए। अब देखिए हमारी जो चाशनी कितनी अच्छी वाइट हो चुकी है और जो चाशनी है अच्छे से हमारी थिक भी हो चुकी है। तो इसमें से आपने क्या करना है, थोड़ा सा एक बाउल में पानी डालना है और थोड़ी चाशनी आपने निकाल लेनी है। किसके लिए, जब हमारे रसगुल्ले बन के तैयार होते हैं उनको थोड़ा पतली चाशनी में रखना पड़ता है, तभी वो अच्छे से चाशनी को सोख कर पाते हैं। तो देखिए बाउल में मैंने आधी चाशनी निकाल ली है और गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने बंद कर दी है। अब इसके बाद छेने के रसगुल्ले बना के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं पूरे का पूरा मॉइस्चर हवा से ख़त्म हो चुका है हमारे छेने का। अब आपने इसको हल्के हल्के हाथों से देखिए इस तरह से मसल लेना है ताकि इसका जो दाना है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। तो हल्के हाथों से थोड़ी देर मसलने के बाद आपने इसमें थोड़ा सा ना बेकिंग पाउडर ऐड करना है या फिर बेकिंग सोडा ऐड करना है। इससे क्या होगा, इससे हमारे जो रसगुल्ले हैं अच्छी तरह से फूलेंगे जब ये चाशनी में पकेंगे। और बेकिंग पाउडर के ऊपर आपने हल्का सा ना पानी डालना है, देखिए इस तरह से। इससे क्या होगा, हमारा बेकिंग पाउडर का जो प्रोसेस है वो जल्दी एक्टिवेट हो जाएगा और बेकिंग पाउडर को भी अच्छी तरह से छेने के साथ मिक्स कर लेना है। तो देखिए मैं किस तरह से इसको मसल रहा हूँ, ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से मैश नहीं करना है, हल्के हल्के हाथों से इसको आपने मैश करना है। यहाँ पे अगर आप ज़्यादा ज़ोर से मैश करेंगे तो ये पानी जैसा होना शुरू हो जाता है। फिर आपने इसमें सूजी ऐड करनी है। तो क्या देखिए तीन छोटे चम्मच भर के मैंने इसमें सूजी ऐड की है और इसके साथ में हम कॉर्नफ्लावर डालेंगे। तो तीन छोटे चम्मच भर के आपने इसमें कॉर्नफ्लावर का यूज़ करना है। इससे क्या होगा, अच्छी बाइंडिंग आएगी। जब अच्छी बाइंडिंग आएगी तो जब हम रसगुल्ले बनाएंगे वो फटेंगे नहीं, जब उनको हम बॉईल करेंगे चाशनी के साथ में। और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। देखिए इस तरह से।
तो ये हमारा जो मिक्सचर है रसगुल्ले का वो तैयार हो चुका है। अब इसके बाद हम रसगुल्ले के बॉल बनाएंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा आपने मिक्सचर लेना है और इस मिक्सचर को अच्छे से इकट्ठा कर लीजिए और इसका आपने पहले एक रोल बनाना है। ये देखिए इस तरह से रोल बना लीजिए। रोल बना के आपने इसके छोटे छोटे बॉल बनाने हैं। अगर आप छोटे रसगुल्ले बना रहे हैं तो छोटे बॉल बनाइए, बड़े रसगुल्ले बना रहे हैं तो साइज में आप इनके थोड़े से बड़े बॉल बना सकते हैं। और रसगुल्ले को आपने अच्छी तरह से घुमाना है, इसमें ना दरारें नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो आपके रसगुल्ले ना जब बॉयल करेंगे फट सकते हैं। तो इसी तरह से सारे के सारे बॉल बना के तैयार कर लीजिए। सबसे पहले तीन पीस बॉयल करके देखते हैं अच्छे से बन रहे हैं नहीं बन रहे हैं, और चाशनी आपकी इस तरह से बॉयल होनी चाहिए। इसके साथ में आपने इसमें थोड़ा सा रीठा ऐड करना है। रीठे को आपने दो घंटे पहले गर्म पानी में भिगो के रख देना है। इससे क्या होता है, झाग बनता है। जब झाग बनेगा आपके रसगुल्ले अच्छी तरह से बनेंगे। और थोड़ी थोड़ी देर में आपने चाशनी के साथ मिक्स करके ठंडा पानी डालते रहना है। तो ये देखिए हमारे जो रसगुल्ले अच्छी तरह से बन रहे हैं, इनको निकाल लीजिए। और इसके बाद आपने जो बचे हुए रसगुल्ले ना उनको आपने बॉईल करना है यहाँ पे। तो एक बार में पंद्रह से बीस पीस डाल दीजिए। गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है, हाई फ्लेम में आपने इनको पकाना शुरू कर देना है। अगर झाग ना आए चाशनी में थोड़ा सा रीठे का पानी आप और ऐड कर सकते हैं इसमें। और ये देखिए इसी तरह से आपने इनको कम से कम दस मिनट तक पकाना है। पाँच से छः मिनट तक आपने इनको हिलाना भी नहीं है, इसी तरह से पकने देना है। फिर आपने इसमें थोड़ी सी चाशनी डालना चाहें तो चाशनी डाल सकते हैं, या फिर ठंडा पानी डालना चाहें तो ठंडा पानी डाल सकते हैं। और देखिए किस तरह से हमारे रसगुल्ले यहाँ पे फूल चुके हैं। अपने आप ही थोड़ी देर में झाग बनना शुरू हो जाता है। जैसे आप चाशनी डालेंगे या पानी डालेंगे इसमें ना झाग नीचे जाएगा। ये देखिए पानी को ऐसे आपने झाग के साथ ना गर्म करना है। इस तरह से मिक्स करके बिखेर के डालना है आपने पानी को। एक बार में नहीं डाल देना है, सेंटर में पानी लिया डाल दिया, वैसे नहीं करना है, इस तरह से डालिए। और ये देखिए जैसे हम इसमें पानी डालते हैं चाशनी नीचे जाती है, फिर से चाशनी अपने आप ही झाग बनाना शुरू कर देती है। तो ये सारा रीठे का कमाल है, इसमें रीठे से ही झाग बनती है और हमारे रसगुल्ले सॉफ्ट और स्पंजी बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने दस मिनट तक रसगुल्लों को पका लिया है। गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। इसके बाद आपने रसगुल्लों को निकाल लेना है। जो चाशनी हमने पतली वाली बना के रखी थी ना उसमें डाल देना निकाल के। और आप बड़े वाले रसगुल्ले बना रहे हो उनको आपने पंद्रह मिनट तक पकाना है। और ये देखिए सारे रसगुल्ले मैंने निकाल लिए हैं और पतली वाली चाशनी में डाल दिए हैं। अब आपने इनको साथ साथ में निकालना है, कम से कम आठ से दस घंटे तक आपने इनको ऊपर चाशनी में छोड़ना है, तभी ये अच्छे से चाशनी को सोक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Okay friends, thank you.